बाइक निर्माता कंपनी Royal Enfield की एडवेंचर मोटरसाइकिल 2021 Royal Enfield Himalayan भारतीय बाजार की एक बहुत ही लोकप्रिय बाइक है। अब Royal Enfield ने अपनी इस एडवेंचर बाइक को जापानी बाजार में उतार दिया है और अपने जापानी लाइनअप को अपडेट कर दिया है। कंपनी ने देश में Himalayan के 2021 मॉडल को लॉन्च कर दिया है। डॉट बता दें कि कंपनी ने अपने टोक्यो फ्लैगशिप स्टोर की शुरुआत जनवरी 2021 में की थी। जापान में Royal Enfield की उपस्थिति को एशिया-प्रशांत क्षेत्र में कंपनी के दबाव को मजबूत करने के लिए एक प्रमुख कदम के रूप में देखा जाता है। डॉट इसके अलावा Himalayan 650 ट्विन्स के साथ Royal Enfield के जापानी बाजार में बड़े कदम की उम्मीद की जा रही है। नई 2021 Royal Enfield Himalayan को भारत में पहले ही 2021 में लॉन्च किया गया था और यह मामूली कॉस्मेटिक और फीचर अपडेट के साथ आई थी। इस नई Royal Enfield Himalayan को तीन नए colour options pine green, mirage silver और ग्रेनाइट ब्लैक में उतारा गया था। इसके अलावा Royal Enfield Himalayan को ट्रिपर नेविगेशन पॉड मिलता है, जो रियल टाइम नेविगेशन की पेशकश करता है। डॉट इसे गूगल मैप्स प्लेटफॉर्म के साथ बनाया गया है। Himalayan पर भी मामूली कॉस्मेटिक बदलाव किए गए हैं। इसमें थोड़ी लंबी विंडशील्ड, टैंक गार्ड पर एक संशोधित डिजाइन, बेहतर सीट कुशनिंग और लगेज कैरियर पर एक अतिरिक्त प्लेट लगाई गई है। डॉट इसमें पहले की तरह गोलाकार headlamp, rear view mirror, tear drop आकार में टर्न इंडिकेटर, अपस्वेप्ट एग्जॉस्ट आदि दिया गया है। इसमें दिए गए ट्रिपर नेविगेशन को Royal Enfield ऐप के माध्यम से चलाया जा सकता है। इसकी मदद से स्क्रीन पर इनकमिंग कॉल व मैसेज को देखा जा सकता है। डॉट यह ब्लूटूथ की मदद से ऐप से कनेक्टेड रहता है। इसकी वजह से अब डायरेक्शन के लिए मोबाइल स्क्रीन की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके इंजन में कोई बदलाव नहीं किया गया है। यह 411 CC single cylinder air cooled engine के साथ आती है। डॉट इसका इंजन 24 bhp की पावर और 32 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इसमें पाँच स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है। कंपनी ने ग्राहकों के फीडबैक के अनुसार कई बदलाव किए हैं, जिस वजह से यह पहले से आकर्षक और अधिक प्रैक्टिकल हो गई है।